हे गाइस, आज की मूवी बहुत स्पेशल है। दुनिया भर के लोगों ने इसे इतना पसंद किया कि इसे मार्च 2023 में ऑस्कर अवार्ड मिला। अगर आप ये explanation देख रहे हैं तो एक सेकंड के लिए भी आपका ध्यान स्क्रीन से नहीं हटना चाहिए, क्योंकि अगर आपने ऐसा किया तो आपको मूवी समझ नहीं आएगी। इसका कॉन्सेप्ट अपने आप में ही यूनिक है, इसलिए इसे सेवन ऑस्कर अवार्ड्स मिले हैं। तो बिना देर किए इस मूवी का explanation स्टार्ट करते हैं। मूवी का कॉन्सेप्ट मल्टीवर्स पे बेस्ड है और इस मूवी का नाम है everything everywhere all at once. और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कीजिए, जिससे हमारे आने वाले मूवी explanation को आप एंजॉय कर सके। कहानी की शुरुआत होती है एवलिन नाम की औरत से, जो अपने पति वेमन वोंग, बेटी जॉय वोंग और पिता गोंग गोंग के साथ रहती है। एवलिन अपने पति के साथ मिलकर एक लॉन्ड्री का बिजनेस चलाती है। उसका बिजनेस कुछ खास नहीं चल रहा था। एवलिन हमेशा अपने कामों में बिजी रहा करती थी, जिसकी वजह से वो अपने फैमिली को टाइम नहीं दे पाती थी। एवलिन और उसके हस्बैंड के बीच कुछ खास रिश्ता नहीं होता। वो वेमन से ठीक से बात भी नहीं करती थी, जिसकी वजह से वेमन एवलिन को डाइवोर्स देने की सोचता है। इधर जॉय अपनी मॉम से मिलने लॉन्ड्री में आती है, जिसके साथ उसकी दोस्त भी होती है। एवलिन को ये पता होता है कि उसकी बेटी लेस्बियन है और उसकी दोस्त के साथ उसका अफेयर चल रहा है, पर एवलिन ये सब बातें अपने पिता को नहीं बता सकती, क्योंकि इससे जॉय की इमेज उसके नाना के सामने खराब हो जाएगी। वहीं जॉय को अपनी मॉम की ये आदत पसंद नहीं थी, क्योंकि वो हमेशा उसको अपने दोस्त से मिलने से मना करती है। आगे हम देखते हैं कि उसका बिजनेस ठीक से नहीं चल रहा है, जिसके कारण उसके ऊपर टैक्स डिपार्टमेंट की एक ऑडिट चल रही होती है। यहाँ एवलिन कुछ इंपॉर्टेंट पेपर देख रही होती है, क्योंकि उसे टैक्स डिपार्टमेंट में जाकर उन कागजात को जमा करना था। फिर वेमन, गोंग और एवलिन उन पेपर्स को जमा करने के लिए टैक्स डिपार्टमेंट के ऑफिस जाते हैं, जहाँ वो तीनों लिफ्ट में होते हैं कि अचानक वेमन थोड़ा अजीब सी हरकतें करने लगता है। वेमन अपना छाता ओपन कर सीसीटीवी को कवर कर लेता है और फिर एवलिन के कान में एक डिवाइस लगा देता है, जिसके बाद एवलिन के सामने उसके बचपन से लेकर अब तक की पूरी स्टोरी प्ले हो जाती है। ये सब उस लिफ्ट में ही हो रहा था। वो देखती है कि वो अपने मॉम डैड के साथ बहुत खुश थी, कैसे वो वेमन से मिली और दोनों में प्यार हुआ और अपने फैमिली के अगेंस्ट जाकर उसने उससे शादी कर ली। वो और उसका हस्बैंड दोनों कितनी अच्छी लाइफ जी रहे थे। उनकी एक प्यारी सी बेटी होती है जिसका नाम जॉय होता है। दोनों लॉन्ड्री का बिजनेस संभालते हैं और आज जैसे तैसे अपनी शादीशुदा लाइफ जी रहे हैं। जब वो ये सब देख लेती है तब वेमन उससे कहता है कि तुम्हारी जान खतरे में है, और वो पेपर में कुछ लिखकर एवलिन को पकड़ा देता है और कहता है इसे पढ़ लेना, पर मुझसे कुछ भी सवाल मत करना, क्योंकि तब तक मैं अपनी दुनिया में वापस चला जाऊंगा। ऐसा कहते ही वेमन एकदम से ही नॉर्मल हो जाता है। इसके बाद तीनों ऑफिस में आ जाते हैं जहां उन्हें काम होता है। वहां एक मैडम भी होती है जो उनसे उनके बिजनेस से रिलेटेड बात कर रही होती है, लेकिन एवलिन अभी भी उन सब बातों को याद कर रही होती है जो उसने लिफ्ट में देखा था। वो उस पेपर को देखती है जो उसे लिफ्ट में वेमन ने दिया था। वो उसे पढ़ती है जिसमें लिखा हुआ था कि जूतों को पलट कर पहनो और ऐसा महसूस करो कि तुम जनरेटर रूम में हो।
और उसके बाद डिवाइस में लगे ग्रीन बटन को प्रेस करो। जिसके बाद एवलिन बिल्कुल वैसे ही करने लगती है। जैसे ही वो बटन प्रेस करती है, वो कुछ ही सेकंड में जनरेटर के रूम में पहुँच जाती है। लेकिन उसे यहाँ ये भी फील होने लगता है कि वो एक ही टाइम पे दो जगह पर है, उस रूम में भी और उस ऑफिस में भी। जनरेटर के रूम में उसे अपने हस्बैंड की शक्ल का आदमी दिखाई देता है, जो उसे बताता है कि उसकी जैसी दुनिया और भी यूनिवर्स में है और उसी दुनिया में से किसी एक दुनिया से वो यहाँ आया है। वो उससे कहता है कि मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, क्योंकि कोई काली शक्ति है जो उसकी दुनिया को बर्बाद करना चाहता है, जिसे तुम ही बचा सकती हो। वो बताता है कि उस काली शक्ति को इसके बारे में पता चल चुका है, इसलिए वो हर दुनिया में जाकर सभी एवलिन को एक एक करके मार रही है। तभी हम देखते हैं कि उस रूम में वो ऑफिस वाली मैडम आ जाती है, जो पहले वेमन को मारती है, फिर एवलिन को मारने की कोशिश करती है, लेकिन जैसे ही वो उसे मारती है, एवलिन वापस अपनी दुनिया में आ जाती है। यहाँ ऑफिस में मैडम तीनों से कहती है कि आपके पेपर्स इनकम्प्लीट है और वो उन्हें पेपर्स जमा करने का लास्ट चांस दे रही है। इसके बाद एवलिन, वेमन और गोंग गोंग तीनों ऑफिस से बाहर निकलते हैं कि तभी एवलिन को ये फील होता है कि वो मैडम उसे मारने के लिए आ रही है। इसके पहले वो उसे मारती, एवलिन उसे मुक्का मार देती है, जिसके बाद यहाँ गार्ड्स आ जाते हैं। इसी बीच दूसरी दुनिया का वो आदमी फिर से वेमन के अंदर आ जाता है और उन सभी गार्ड्स को मार करके एवलिन को बचा लेता है। यहाँ वो बताता है कि वो अल्फा यूनिवर्स से आया है, जो इस यूनिवर्स जैसा दूसरा यूनिवर्स है। वो यहाँ ये भी बताता है कि सिर्फ अल्फा यूनिवर्स ही ऐसा यूनिवर्स है जहाँ एक व्यक्ति दूसरे यूनिवर्स में आ जा सकता है, क्योंकि उन्होंने एक डिवाइस की खोज कर ली है जिससे वो एक यूनिवर्स से दूसरे यूनिवर्स आ जा सकते हैं। वो बताता है कि अल्फा यूनिवर्स की एवलिन एक ग्रेट साइंटिस्ट है जिसने इस डिवाइस की खोज की है, जिसकी मदद से लोग अपने यूनिवर्स में किसी भी दूसरे अवतार के साथ कनेक्ट करके अपने और दूसरों से बात कर सकते हैं और उसके अंदर की काबिलियत को भी पा सकते हैं, जैसे वो अभी कर रहा है। साथ में वो ये भी बताता है कि अल्फा यूनिवर्स की एवलिन मारी जा चुकी है, जिसका मर्डर जॉय ने किया था। यहाँ हमें पता चलता है कि वो काली शक्ति कोई और नहीं, खुद एवलिन की बेटी होती है। वैमन उसे दूसरे यूनिवर्स में जाने का तरीका भी सिखाता है। बातों बातों में वो एवलिन को बताता है कि अल्फा यूनिवर्स में एवलिन की बेटी जॉय ही थी, जिसके ऊपर एवलिन ने कोई एक्सपेरिमेंट किया था, बट एक्सपेरिमेंट फेल हो जाने की वजह से आज जॉय का ये हाल हो गया। जॉय ने पहले अल्फा यूनिवर्स की एवलिन को मारा, फिर एक एक कर सारे यूनिवर्स की एवलिन को मार रही है। वो ये भी बताता है कि जॉय अल्फा यूनिवर्स में कुछ ऐसा बना रही है जिससे सारे यूनिवर्स खतरे में आ सकता है, इसलिए हमें जॉय को कैसे भी करके रोकना होगा। दोनों गार्ड से बचकर एक रूम में आ जाते हैं, जहाँ पर वो मैडम पहले से ही होती है और उन पर अटैक करती है। इसके बाद अल्फा यूनिवर्स वाला वैमन एवलिन को वर्स जंप करने के लिए कहता है और अपना ग्रीन बटन प्रेस करने ही वाला था कि वो मैडम वैमन को दूसरे रूम में बंद कर देती है और दोनों अलग-अलग हो जाते हैं।
जिसके बाद वेमंड एवलिन से कहता है कि मैं वर्स जंप करने वाला हूँ और तुम्हें भी ऐसे किसी यूनिवर्स में जाना होगा जहाँ तुम्हारे जैसी किसी दूसरी एवलिन को मार्शल आर्ट आता है, ताकि तुम वहाँ मार्शल आर्ट सीखकर इस यूनिवर्स में इस मैडम से लड़ सको। इसके बाद एवलिन बहुत कोशिश करती है पर वर्स जंप नहीं कर पाती। वेमंड को ये देखकर बहुत बुरा लगता है और कहता है कि शायद मैंने गलत एवलिन को चुन लिया और वो वर्स जंप कर लेता है। वर्स जंप करने के बाद इस यूनिवर्स का वेमंड वापस अपने होश में आ जाता है और एवलिन से क्वेश्चन करने लग जाता है। एवलिन वेमंड को लेकर भागने लगती है कि तभी वो मैडम वहाँ उन पर अटैक करती है। जैसे ही वो एवलिन को मारने लगती है, एवलिन वर्स जंप करने में कामयाब हो जाती है और वो किसी दूसरे यूनिवर्स की मार्शल आर्ट वाली एवलिन के अवतार में आ जाती है और उसके अंदर की काबिलियत को खुद में ट्रांसफर कर इस यूनिवर्स में उस मैडम से तुरंत लड़ाई करती है। जिसके बाद अल्फा यूनिवर्स का वेमंड इस यूनिवर्स के वेमंड के अंदर आ जाता है। लेकिन यहाँ एवलिन ये सब देखकर बहुत परेशान हो जाती है। वो वेमंड से इसके बारे में डिटेल में पूछती है। वो बताता है कि अल्फा यूनिवर्स वाली एवलिन और मैं मिलकर हम बच्चों को वर्स जंप करना सिखाते थे। एवलिन ने देखा कि उसकी बेटी जॉय के अंदर वर्स जंप करने की क्षमता दूसरे बच्चों की तुलना में काफी ज्यादा है, इसलिए वो अपनी बेटी पर एक्सपेरिमेंट करती है, लेकिन उसका एक्सपेरिमेंट फेल हो जाता है, जिससे उसकी बेटी का दिमाग अलग अलग यूनिवर्स में वर्स जंप करने की कोशिश में बिखर जाता है, जिसके बाद उसके अंदर का इमोशंस, फीलिंग सब कुछ खत्म हो जाता है। उसके अंदर बिना डिवाइस के एक यूनिवर्स से दूसरे यूनिवर्स में आने जाने की काबिलियत आ जाती है। इसका मतलब अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय एक ही समय में अलग अलग यूनिवर्स में ट्रेवल कर सकती है और यही मूवी का मेन टाइटल है, every time everywhere all at once. यहाँ गार्ड्स एवलिन और वेमंड को पकड़ लेते हैं। तभी वहाँ अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय आ जाती है और वो सारे गार्ड्स को मारने लगती है। एवलिन दूसरे यूनिवर्स की मार्शल आर्ट वाली एवलिन की पावर लाने की कोशिश करती है, लेकिन डर के मारे किसी दूसरे यूनिवर्स की एवलिन के अंदर चले जाती है, जिनके हाथ की उंगलियां काफी लंबी लंबी होती है। यहाँ ये मैडम एवलिन की बेस्ट फ्रेंड होती है। जॉय सारे गार्ड्स को मारकर एवलिन को उस यूनिवर्स में ले जाती है जहाँ वो एक साथ सभी जॉय की जिंदगियों को एवलिन को दिखाती है और कहती है किसी भी यूनिवर्स में प्यार का कोई मतलब नहीं है। जॉय के अंदर हर यूनिवर्स में सिर्फ दुख और दर्द ही है। जॉय अपनी बातों से एवलिन को अपने ही बनाए हुए ब्लैक होल में कैद करने की कोशिश करती है, क्योंकि वो बाकी एवलिन को मारते हुए एक ऐसी एवलिन तक पहुंची जिसके अंदर सिर्फ दुख और तकलीफ थी, जिससे वो जॉय का भी दुख आसानी से समझ पाएगी। तभी यहाँ अल्फा यूनिवर्स के एवलिन के पिता गोंग गोंग इस यूनिवर्स के गोंग गोंग के अंदर आ जाते हैं और एवलिन को जॉय से बचा लेते हैं। उसके बाद सभी एक रूम में आ जाते हैं, लेकिन तभी जॉय भी वहां पहुंच जाती है। जॉय के अंदर से अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय चली जाती है, लेकिन फिर भी एवलिन कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी, इसलिए वो जॉय को चेयर में बिठाकर उसे बांध देती है। इसके बाद अल्फा यूनिवर्स के गोंग इस यूनिवर्स के जॉय को मारने के लिए कहते हैं। वो कहते हैं कि अगर ये जिंदा रही तो अल्फा यूनिवर्स की जॉय इस यूनिवर्स की जॉय के अंदर आती रहेगी और मौका मिलते ही तुम्हें मार डालेगी।
जिसके बाद सारे यूनिवर्स एक एक कर खत्म हो जाएंगे। यहाँ एवलिन ऐसा करने से मना कर देती है, जिसके बाद गोंगोंग अपनी गन निकालकर जॉय को मारने की कोशिश करता है, पर एवलिन उन्हें रोक लेती है। गोंगोंग अल्फा यूनिवर्स से इस यूनिवर्स में कुछ लोगों को बुलाते हैं ताकि वो जॉय को खत्म कर सके। तभी एवलिन अलग अलग यूनिवर्स की एवलिन की पावर लेकर अपनी बेटी को बचा लेती है। ये देखकर वैमन कहता है कि तुम ही हो जो अल्फा यूनिवर्स की जॉय को रोक सकती है। वो कहता है, जैसा तुमने किया आज तक वैसा किसी ने भी नहीं किया है। इसी बीच अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय अल्फा यूनिवर्स वाले वैमन के पास पहुंच जाती है और उसे मार देती है, जिससे वो दूसरे यूनिवर्स में जाकर एवलिन की मदद ना कर सके। जैसे ही वो अल्फा यूनिवर्स वाले वैमन को मारती है, इस यूनिवर्स वाला वैमन वापस होश में आ जाता है। तभी हम देखते हैं कि इस यूनिवर्स में जॉय एवलिन को मारने आ जाती है, लेकिन इस बार जैसे ही एवलिन उससे लड़ने के लिए अलग अलग यूनिवर्स का सहारा लेती है तो उसका दिमाग उसका साथ नहीं देता और वो बेहोश हो जाती है। बट रियल में वो उस वक्त अलग अलग यूनिवर्स में अपने ही अवतार से कनेक्ट हो जाती है, जिसमें से एक यूनिवर्स में वो जॉय से लड़ाई करने लगती है, जिसके बाद हर यूनिवर्स में एवलिन और जॉय के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई के दौरान जॉय उसे बताती है, मैंने हर यूनिवर्स में अपनी मॉम को देखा है जो जॉय को सुनना पसंद नहीं करती, लेकिन तुम उनमें से नहीं हो। तुम्हें इस यूनिवर्स की जॉय की फिक्र है, इसलिए मैं बस ये चाहती हूँ कि तुम मेरे साथ मेरे बनाए हुए यूनिवर्स में चलो और मेरे साथ रहो। अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय की बातें सुनकर एवलिन अब उस ब्लैक होल की तरफ बढ़ने लगती है, जहां अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय उसे अपने साथ रहने का बोल रही होती है। लेकिन जैसे ही एवलिन ऐसा करना शुरू करती है, वैसे ही हर यूनिवर्स की एवलिन का हर अवतार अपने आसपास के लोगों से लड़ने झगड़ने और मायूस होने लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय ने जो ब्लैक होल बनाया था वो पूरी तरह से दुख और दर्द की भावनाओं से बना था, इसलिए एवलिन जितना उसके तरफ बढ़ती उसकी नेगेटिव एनर्जी का असर उसके हर यूनिवर्स के अवतार पर पड़ रहा था। इसी बीच किसी यूनिवर्स में गोंगोंग की बर्थडे पार्टी में अचानक वो मैडम अपनी गार्ड्स को लेकर पहुंच जाती है, लेकिन वैमन उससे रिक्वेस्ट करता है और डॉक्यूमेंट जमा करने के लिए कुछ और समय मांगता है, जिसके बाद वो मान जाती है। इसके बाद उस दुनिया की एवलिन को अच्छा महसूस होने लगता है, जिसके साथ साथ हर दुनिया की एवलिन अच्छा महसूस करने लगती है। इसके बाद वो एवलिन जो अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय के साथ उस ब्लैक होल के अंदर जा रही होती है, वो देखती है वैमन ने दूसरे यूनिवर्स में लोगों को लड़ने से रोक दिया है। तब उसे समझ में आ जाता है कि असल में एवलिन की जिंदगी में सिर्फ दुख नहीं है बल्कि दया और प्यार भी है, जिसकी वजह से वो अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय के साथ जाने से मना करने लगती है। जिसके बाद जॉय को बहुत गुस्सा आने लगता है और वो ब्लैक होल के वॉर्म होल को एक्टिवेट कर देती है, जिससे सभी लोग एक एक कर उसकी तरफ खींचने लगते हैं। यहाँ एवलिन समझ जाती है कि अगर वो सभी के अंदर पॉजिटिव चेंज लाती है या उन्हें अच्छा महसूस करवा देती है तो वो अच्छा महसूस करने लगेंगे और कोई भी उस जॉय के द्वारा बनाए गए ब्लैक होल में नहीं जाएगा।
और वो ऐसा करने में कामयाब हो जाती है। और दूसरे यूनिवर्स में एवलिन के आसपास के लोग अच्छा महसूस करने लगते हैं। और लास्ट में एवलिन को अपनी बेटी जॉय का ख्याल आता है, जो कि अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय होती है। वो उसे रोकने के लिए उसके दिमाग का यूज करती है। वो जानती थी कि उनकी बेटी को अच्छा महसूस कराने के लिए उसे किसी दूसरे यूनिवर्स में जाकर अपनी बेटी को ये समझाना होगा कि वो उसे अच्छी तरीके से समझती है और उसकी फिक्र करती है। इसलिए वो तुरंत उस यूनिवर्स में जाती है जहां वो अपनी बेटी जॉय से बात कर सके। यहाँ एवलिन अपनी बेटी जॉय से मिलती है और वो कहती है कि आप मुझे कभी नहीं समझती मॉम। लेकिन तभी एवलिन कहती है कि वो उसका भला चाहती है, चाहे वो किसी भी दुनिया में हो, लेकिन वो अपनी बेटी को बहुत अच्छी तरीके से समझती है और उसकी फिक्र भी करती है। ये सब सुनकर जॉय अपनी मॉम को गले से लगा लेती है और अच्छा महसूस करने लगती है। और उसके अच्छा महसूस करते ही करंट यूनिवर्स में रियल वाली जॉय के अंदर से अल्फा यूनिवर्स वाली जॉय उस ब्लैक होल में चली जाती है जो उसने खुद बनाया था। और ये movie यहीं खत्म हो जाती है। इस movie का कॉन्सेप्ट दिमाग को हिला देने वाला था। कमेंट करके जरूर बताइए कि ये movie आपको कैसी लगी। अगर आपको ये movie पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें।